हुशादपूर मार्ग पर रामामंडी फ्लाई ओवर के नीचे स्थेत मार्केट दिपावली की रात भीशन आग की चपेट में आ गई सूचना मिलते ही आग पर काबू पाने के लिए दमकल विभा की साथ गाडियां मौके पर पहुँच गई लेकिन आग इतनी जबरदस्त थी कि दमकल विभा की मदद के लिए एर फोर्स की फायर ब्रिगेड को आना पड़ा इस भीशन आग पर काबू करने के लिए एर फोर्स ने फॉर्म की मदद से आग पर काबू पाया घटना की सूचना मिलते ही ACP जस्पीर सिंगराई, ACP स्पेशल ब्रांच सोमनाथ सहित, थाना राबामंडी वे थाना बारादरी की पुलिस दलबल सहित मौके पर पहुच गई घटना की जानकारी देते हुए ACP सोमनाथ ने बताया कि ये आग शौट सरकेट होने से लगी थी क्योंकि राद के समय मार्केट की सभी दुकानों के शटर बंद थे, इसलिए किसी और कारण की संभावना नहीं दिख रही हाला की गनीमत है कि देरात मार्केट बंद होने के कारण इस घटना में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ लेकिन लाख रुपयों के सामान के नुकसान की अशंका जताई जा रही है लेकिन वहां नीचे से देखे कि कितना आग है लेकिन वहां नीचे आग दिख रहाता लेकिन इतना क्लियर नहीं था कि कितना आग है लेकिन हमने क्या कि है पहले पानी फेक के देखा कि आग बुझ रहा है लेकिन उससे ज़्यादा तर कंट्रोल नहीं हुआ अभी हुआ से सिर्फ स्मोक लेकल रहा है और आग बंद हो गया और उसके बाद हमने हुआ बुझाने के बाद यहां इनसे पूझा कि क्या कर सकते आपके लिए इन्होंने बुला कि हमें पानी देना है अगर हमें जरूरत पढ़ा है